Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छे tips and tricks जो आपकी बहुत सारी परेशानियों को दूर करेंगे। तो सबसे पहली जो मेरी टिप है वो है केले के बारे में।
केलों को ख़राब होने से बचाने के लिए आपको एक टिप बता रही हूँ। देखिए, कभी-कभी घर में जब ज़्यादा केले आ जाते हैं, एक दिन में केले सारे नहीं खाए जाते हैं, बच जाते हैं, तो ये दूसरे तीसरे दिन ख़राब हो जाते हैं। तो इन्हें आप लंबे समय तक स्टोर कैसे करें वो बता रही हूँ। तो सबसे पहले तो आपको केलों को इस तरीके से अलग कर लेना है और हर एक केले के ऊपर ऊपर की साइड थोड़ा-थोड़ा एल्युमिनियम फॉइल पेपर ऐसे लगा देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है सिरका। आपको वाइट विनेगर यहाँ पर ले लेना है और बस इसे हल्का हल्का सा केलों के ऊपर ऐसे लगाना है। आप ब्रश की हेल्प से, टिश्यू पेपर की हेल्प से या फिर कॉटन की हेल्प से इसे लगा सकते हैं।
इस तरह जब आप केलों के ऊपर थोड़ा सा एल्युमिनियम फॉइल पेपर लगा देंगे और इस तरह इसकी ऊपरी सतह पर ये सिरका लगा देंगे तो आपके जो केले हैं ना वो पाँच छः दिन तक भी बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे।
अब आपको केलों के बारे में एक और टिप बता देती हूँ। देखिए, जब भी आप केलों को रखें तो इन्हें आप कभी भी प्लेट में ना रखें। आपको इनके लिए लेनी है बास्केट और केलों को कभी भी सीधा ऐसे नहीं रखेंगे, इन्हें हमेशा ऐसे रखेंगे, ऊपर की तरफ ये होने चाहिए। इस तरह क्या होता है, केले जो हैं वो नीचे से गलते नहीं हैं। अगर आप ऐसे रखते हैं तो इनमें दबाव पड़ता है और नीचे की तरफ से ये गले गले से हो जाते हैं। तो इन्हें हमेशा इस तरह रखें, इस तरह इनमें हवा लगती रहेगी और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। कई दिनों तक ये बहुत ही बढ़िया फ्रेश बने रहेंगे। तो जब भी घर में केले ज़्यादा आ जाए तो इस तरीके से केलों को आप लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं और कई दिनों तक फिर आप इन्हें खा सकते हैं।
इस टिप में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप कम जगह में ज़्यादा कपड़ों को अरेंज करके कैसे रखें। देखिए, यहाँ पर ये मेरे पास काफ़ी सारी साड़ियाँ हैं और हम सभी लोग ज़्यादातर साड़ियों को हैंगर में लगाते हैं और जब हम इन साड़ियों को हैंगर में लगाते हैं तो ये काफ़ी सारा स्पेस हमारे कबर्ड में ले लेती हैं। लेकिन आज मैं आपको टिप बता रही हूँ, उस तरीके से आप इन्हें रखेंगे तो कम जगह में आप काफ़ी सारे ये कपड़े रख पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, एक हैंगर में पहले मैंने एक साड़ी इस तरीके से डाल दी है। अब आपको क्या करना है, आपको लेनी है कुछ बैंगल्स और बैंगल्स आपको लेनी है मेटल वाली, कांच वाली आपको बैंगल्स नहीं लेनी है। और ये पुरानी हमारे घर में चूड़ियाँ ऐसी रखी होती हैं, बस वही आपको ले लेनी है। अब आपको हैंगर के ऊपर वाले हिस्से में एक बैंगल डाल देनी है। इसके बाद अब आपको क्या करना है, आपको दूसरी साड़ी को भी हैंगर में डाल देना है और उसके बाद आप एक और बैंगल लेंगे, इस तरीके से इस हैंगर में डाल देंगे। और अब ये जो दूसरा वाला हैंगर है, इसे पहले वाले हैंगर में जो हमने बैंगल डाली थी उसमें ऐसे लटका देंगे।
बस इसी तरीके से आपको हैंगर में बैंगल डालते जाना है और बैंगल में ही हैंगर को इस तरह फंसाते जाना है। इस तरह आप चार पांच जितने भी हैंगर एक साथ अटैच करना चाहें ऐसे बैंगल से इन्हें अटैच कर लीजिए।
अब आप इसे अपने कबर्ड में लटका दीजिए। इस तरह बहुत ही कम स्पेस में आप काफ़ी सारे कपड़ों को एक साथ अरेंज कर सकते हैं और काफ़ी सारा स्पेस बचा सकते हैं। मैं हमेशा इस टिप को फॉलो करती हूँ, तो आप भी इसे ज़रूर फॉलो करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये टिप कैसा लगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस, ऑल पर क्लिक करें।